नमस्कार दोस्तों, masti 24 में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलती है सारे एग्जामों से संबंधित जानकारी एवं मुख्य प्रमुख रूप से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और जो महत्वपूर्ण हो सकते हैं वो क्वेश्चन आपके लिए लाया जा सक लाया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। ये jeevika ac cc previous year का क्वेश्चन है, भाग 2013 में जो एग्जाम हुई थी उसका है। तो ये भाग एक मैंने पहले ही वीडियो में दे दिया था और भाग दो आज मैं दूंगा। तो देख लीजिए, ये भाग, भाग दो आज मैं दिखाने वाला हूँ। तो देख लीजिए, यहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ से दिखाऊंगा। तो इसको दिखाने से पहले, पार्ट टू को दिखाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जिन्होंने मुझसे पहले वीडियो में पूछा था कि क्या गारंटी है कि ये प्रश्न पूछा गया था, तो मैं पहले उन लोगों को आश्वस्त करवाना चाहता हूँ जो ये प्रश्न पूछते हैं कि ये प्रश्न आए थे 2013 में कि नहीं आए थे। तो मैं आपको पहले उस इसका सबूत दे देता हूँ। तो ये है 2013 का GATE entry pass comunity cordinetor written examination, ऊपर में दिखाई दे रहा होगा जीविका, और मेरा रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर है, नाम है, और किस दिन परीक्षा हुई थी, सैटरडे मार्च 30 2013, टाइम था 10:30, और उसके नीचे है वेन्यू जो कि पटना में एग्जाम हुआ था वो है, और बाकी जो नीचे डिटेल कुछ है। तो इसे मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा सा, देख लीजिए, आपको दिखाई दे रहा होगा GATE entry pass comunity cordinetor written examination और नाम, एप्लीकेशन नंबर, सैटरडे मार्च 30 2013। तो ये एग्ज़ाम मैंने दिया था, इसीलिए मेरे पास इसका क्वेश्चन पेपर भी है, लेकिन प्राइवेसी के लिए मैं दिखा नहीं सकता। और प्रश्न पत्र पुराना भी हो गया है तो उसमें थोड़ा फट चिट गया था और लिखा पिखा भी उसमें था, तो उसको मैंने दिखाना ठीक नहीं समझा है। और जो उसमें प्रश्न पूछे गए थे उसको मैंने अलग से लिख कर आपके लिए लाया है। तो यही सबूत देना था जो जिन्होंने मुझसे ये पूछा था कि क्या गारंटी है कि जो आप प्रश्न दे रहे हैं वो 2000, अ, पिछले वर्ष पूछा गया था, पिछले एग्जाम में पूछा गया था। तो यही मेरे पास सबूत है, आप देख लीजिए। और चलिए अब मैं आपको प्रश्नों पर ले चलता हूँ।
ये रहा पार्ट टू, और पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो पार्ट वन का लिंक डाल दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं या हमारे चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए पार्ट टू शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या इक्कीस से, बिहार में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो आंसर है 26 जून उन्नीस सौ अड़सठ को। और प्रश्न संख्या 22 देखिए, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेईस, लॉन टेनिस के लिए विख्यात विंबलडन कहाँ स्थित है? तो लॉन टेनिस का के लिए विख्यात विंबलडन लंदन में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन में शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 25, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर है रोम में। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 26, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 9 फरवरी 1916। तो दोस्तों, इस वीडियो के बाद मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूं संभावित प्रश्न जो 2019 में पूछे जा सकते हैं, उसका वीडियो लेकर आऊँगा, तो आप लोग देखते रहिएगा। और प्रश्न संख्या 27 पर चलते हैं। लिएंडर पेस का संबंध किस खेल से है? तो लिएंडर पेस का संबंध टेनिस खेल से है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 28, अंत्योदय कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो आंसर है गरीबों में भी निम्नतम गरीबों का उत्थान। तो अंत्योदय कार्यक्रम उन गरीबों के लिए है जो गरी, गरीब से गरीब, गरीबों में भी गरीब है, उनको, उनके उत्थान के लिए अंत्योदय कार्यक्रम शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या उनतीस, भारत में कृषि क्षेत्र में नियुक्त श्रमिक संख्या कुल श्रमिक संख्या का कितना प्रतिशत है? भारत में कृषि क्षेत्र में नियुक्त श्रमिक संख्या कुल श्रमिक संख्या का कितना प्रतिशत है? तो चौंसठ परसेंट, लगभग चौंसठ परसेंट। लोक चित्रकला मधुबनी किस राज्य से संबंधित है? तो वो है बिहार। आजकल देख रहे होंगे कि ट्रेनों में भी मधुबनी कला, मधुबनी चित्रकला को बढ़ावा दिया जा रहा है। डब्बा पे देख, कभी-कभी आप लोगों को भी देखने को मिलता होगा, डब्बा पे पेंटिंग बनाई रहती है, तो वही है मधुबनी चित्रकला। नेक्स्ट प्रश्न संख्या इकतीस, वर्तमान में बिहार के राज्यपाल कौन है? तो ये उस समय का प्रश्न था, तो उस समय 2013 में राज्यपाल थे डी वाई पाटिल। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि वर्तमान में अभी यानी 2019 में बिहार के राज्यपाल कौन है, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे मुझे ये भी समझ में आएगा कि आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखा है। चलिए नेक्स्ट, हर्षवर्धन के समय बिहार में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? राजा हर्षवर्धन के समय बिहार में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? तो नालंदा विश्वविद्यालय। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू हुआ था, ये तो लगभग सभी लोग जानते ही होंगे। नेक्स्ट, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई को कहा जाता है। और प्रश्न संख्या 35, भारत किस देश को सबसे अधिक निर्यात करता है? तो भारत सबसे ज़्यादा निर्यात अमेरिका को करता है। नेक्स्ट, प्रश्न संख्या 36, जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभयारण्य कहाँ है? तो उत्तराखंड में। जी हाँ, प्रश्न संख्या 36, जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभयारण्य कहाँ है? तो उत्तराखंड में। प्रश्न संख्या सैंतीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। नेक्स्ट, प्रश्न संख्या अड़तीस, जीविका का मुख्य कार्यालय कहाँ अवस्थित है? तो जीविका का मुख्य कार्यालय हैदराबाद में अवस्थित है। दोस्तों ये प्रश्न जो है उस समय का है और अभी कहाँ है मुख्य कार्यालय ये मुझे नहीं पता। उस समय का हैदराबाद था तो मैंने हैदराबाद आंसर डाला है। चलिए नेक्स्ट, उनचालीस, बिहार में जीविका की स्थापना कब की गई? तो आंसर है 2 अक्टूबर 2007 को। प्रश्न संख्या 40, गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? तो गांधी इरविन समझौता सविनय अवज्ञा आंदोलन से है। तो ये था लास्ट प्रश्न। और क्या है देख लीजिए, इसको भी देखना जरूरी है तो वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों इस वीडियो को लाने में जो देरी हुई उसका कारण ये था कि प्रश्नों के उत्तर खोजने में समय लग गया, तो देर से वीडियो लाने के लिए सॉरी। और नीचे है, इसमें हमने मैथ एवं रीजनिंग के प्रश्नों को शामिल नहीं किया है, तो मुझे माफ़ कर दें। इसके बाद जो वीडियो आने वाला है वो जीविका 2019 में जो पूछा जाएगा उसका संभावित प्रश्नों को लेकर आऊँगा। तो देखते रहिए masti 24 और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें ताकि उन लोगों को भी फ़ायदा हो। और जो मैं संभावित प्रश्न लेकर आने वाला हूँ वो भी इम्पोर्टेंट होगा और जीविका में 2019 में ज़रूर आपको काम में आ जाएगा। तो जीविका का ये part 1 था, जिन्होंने part 1 नहीं देखा है वो part 1 देख लें। और अगर आपसे वो वीडियो नहीं मिल रहा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे मैं Link डाल डाल दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अलविदा।